नमस्कार, आप देख रहे हैं city post live, मैं हूं आशुतोष। चुनावी बिगुल बज चुका है, आरोप और प्रत्यारोप का दौर भी शुरू हो गया है, दल बदलने का सिलसिला भी शुरू हो गया। अब इसी क्रम में आपको पता ही होगा कि किस तरीके से Upendra Kushwaha के पुराने सहयोगी, उनके पार्टी के राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष नागमणि पर Upendra Kushwaha ने कार्रवाई की थी। उन्होंने आरोप लगाया था नागमणि पर कि वो नीतीश कुमार के साथ मंच साझा किया है। इसी को लेकर के उन पर बड़ी कार्रवाई हुई थी। उनको पार्टी से कारण बताओ नोटिस इशू किया गया था, कार्यकारी पद से हटा दिया गया था, जिसके बाद नागमणि ने एक गंभीर आरोप लगाया है Upendra Kushwaha पे। लेकिन यह कोई पहला मामला नहीं है। अभी आपने city post live के माध्यम से देखा कि किस तरीके से नागमणि और उनके तमाम जो सहयोगी नेता थे, जो उन पूर्व में उनके साथ थे, उन्होंने किस तरीके से आरोप लगाया। लेकिन यह कोई पहला मामला नहीं है जब Upendra Kushwaha पे आरोप लगा हो और आरोप के बल पे उनके जो पुरानी पुराने सहयोगी हैं उनका साथ छोड़ दिए हों। देखिए, मैं क्रमशः आपको बताता हूं पहले क्या हुआ। सबसे पहले 2014 के चुनाव में Upendra Kushwaha की राष्ट्रीय लोक समता पार्टी से भारतीय जनता पार्टी का गठबंधन हुआ, जब एनडीए से नीतीश कुमार अलग हो गए थे। Upendra Kushwaha और नीतीश कुमार का जो 36 का आंकड़ा है किसी से छुपा हुआ है नहीं। Upendra Kushwaha एक समय में नीतीश कुमार के बहुत करीबी हुआ करते थे, फिर उनसे उनकी दुश्मनी हुई। नीतीश कुमार एनडीए से अलग हो जाते हैं, फिर Upendra Kushwaha का एनडीए से गठबंधन होता है। Upendra Kushwaha मोदी लहर में काराकाट से लोकसभा सीट भी जीत जाते हैं। तीन सांसद उनके पार्टी से चुना जाता है, उसमें से एक जो बड़ा नाम रहता है वो है डॉक्टर अरुण कुमार, जो वर्तमान में बिहार के जहानाबाद से सांसद होते हैं। लेकिन अचानक अचानक एक विवाद उठता है जब मंत्री बनाया जाता है Upendra Kushwaha को, उसके ठीक कुछ दिनों के बाद एक विवाद उठता है और विवाद ऐसा वैसा नहीं, बहुत ही गंभीर आरोप लगता है Upendra Kushwaha पे। हवाला कांड में इन्वॉल्वमेंट का आरोप लगता है, हवाला कारोबारियों से साठ गांठ का आरोप लगता है। और यह आरोप कोई और नहीं लगाता, उनके ही पार्टी के तत्कालीन सांसद जो उनके सहयोगी उस वक्त थे, डॉक्टर अरुण कुमार, जो कि बिहार के जहानाबाद से सांसद है वर्तमान में, वो लगाते हैं। बाकायदा वो मीडिया को संबोधित करते हुए कहते हैं कि अरुण कुमार मीडिया को कहते हैं कि Upendra Kushwaha हवाला कारोबारी से घिर चुके हैं। उसके बाद अरुण कुमार और Upendra Kushwaha के दो खेमों में पार्टी बट जाती है। राष्ट्रीय लोक समता पार्टी एक गुट बन जाता है अरुण कुमार का, एक गुट बन जाता है Upendra Kushwaha का। इसके बाद फिर हाल फिलहाल में जिस तरीके से क्रमशः जय भगवान कुशवाहा पहले उनके उनके साथ अलग होते, उनसे अलग होते हैं, और फिर बाद में नागमणि जो कि कार्यकारी अध्यक्ष हैं, नंबर दो की हैसियत रखते हैं, रखते थे राष्ट्रीय लोक समता पार्टी में, कार्यकारी अध्यक्ष थे, Upendra Kushwaha के बेहद करीबी थे। और कहा तो यह भी जा रहा है कि Upendra Kushwaha को एनडीए के खेमे से महागठबंधन के खेमे में लाने के लिए जो फील्डिंग बिछाई थी वो नागमणि ही थे, जो Upendra Kushwaha को एनडीए से महागठबंधन में लाए थे, लेकिन उसी नागमणि को Upendra Kushwaha दूध में मक्खी की तरह निकालकर फेंक देते हैं। और उसके बाद नागमणि के द्वारा सिटी पोस्ट के दिए गए एक इंटरव्यू में एक बड़ा आरोप लगता है, आरोप लगता है कि वो 9 करोड़ रुपए में टिकट उन्होंने बेचा है। तो कोई पहला मामला नहीं है कि Upendra Kushwaha के साथ उनके ही पूर्व सहयोगी या वर्तमान सहयोगी के द्वारा आरोप और प्रत्यारोप, और वो भी गंभीर आरोप, भ्रष्टाचार के आरोप लगाए गए हों। आगे राजनीति का दौर है, चुनाव की घोषणा हो चुकी है, चुनावी बिगुल बज चुका है और भी आरोप और प्रत्यारोप के नए नए दौर शुरू होंगे। कोई भी लेटेस्ट अपडेट आएगा हमारे पास तो हम सबसे पहले आप तक पहुंचाएंगे। तब तक के लिए आप देखते रहिए, पढ़ते रहिए city post live. और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। नमस्कार।